हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल झारखंड एजुकेशन में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, झारखंड सचिवालय का जो वैकेंसी आ चुका है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो झारखंड सीजीएल का जो वैकेंसी निकाला गया है तो उसका जो ऑफिशियल वेबसाइट पर जो आपको उसका पीडीएफ मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने नोटिफिकेशन को नहीं देखा है तो आप जो है कि jssc के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, वहाँ पर उसका आपका पीडीएफ मिल जाएगा। फ्रेंड्स, वहाँ पर जो नोटिफिकेशन निकाला गया था उसमें जो है कि बहुत सारे स्टूडेंट का यह डाउट था कि जो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है या जो Caste Certificate है, इसका जो डेट जो है, इसका वैलिडिटी डेट क्या रहने वाला है, कौन सा डेट जो है कि वैलिड है, कौन सा डेट जो है कि वैलिड नहीं है, इसके बारे में बहुत सारे स्टूडेंट का यह डाउट था। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को इस डाउट का जो मतलब रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट और जो Caste Certificate का जो डाउट है डेट को लेकर, उसी के बारे में यहाँ पर आप लोगों का डाउट जो है क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आगे का जो भी इस तरह का वीडियो जाए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा समय वेस्ट न करते हुए चलिए पॉइंट पर आते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर बात कर ले कि जो झारखंड सचिवालय का जो वैकेंसी निकाला गया, इसमें जो रेसिडेंशियल की यदि बात करते हैं, स्थानीय जो प्रमाण पत्र है, तो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट की बात करें फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग को स्क्रीन पर जो दो डेट शो हो रहा है, इसमें दो डेट के बारे में आप लोग को जानकारी देना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखिएगा कि फर्स्ट डेट दो जून 2016 है। तो 2 जून 2016 से पहले का यदि आपके पास जो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है वो अमान्य होगा, उसका जो कि वैलिड नहीं है, ठीक है ना। यानी 2 जून 2016 से पहले का यदि आपके पास रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है तो वो अमान्य होगा, यानी कि वह वह जो है कि वैलिड नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पर बता दें आप लोगों को कि जो उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस से, यानी कि 19 जुलाई 2019 से पहले तक का यदि आपके पास जो सर्टिफिकेट होगा रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट एसडीओ लेवल का, यानी एसडीओ लेवल का या फिर डीसी लेवल का होगा, तो यह आपके लिए वैलिड है। यानी 19 जुलाई 2019 से पहले तक यदि आपके पास एसडीओ या फिर डीसी लेवल का रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है तो यह जो कि आपके लिए वैलिड है। लेकिन इसके इस डेट के नीचे, उसकी डेट के बाद यदि हो, यानी कि उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के बाद का यदि हो, तो आपका सीओ लेवल का भी अगर होगा तो वह भी चल जाएगा, ठीक है। लेकिन इससे पहले का जो होगा सीओ लेवल का नहीं चलेगा, और इसके बाद का जो डेट का जो है तो आपका सीओ लेवल का भी चल, चल जाएगा। लेकिन यहाँ तक जो दो हज़ार उन्नीस से पहले की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एसडीओ लेवल का हो या फिर डीसी लेवल का होगा तो आपका वैलिड है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए, यहाँ पे रेसिडेंशियल के बारे में आप लोग को जानकारी मिल गया होगा। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं Caste Certificate को लेकर। तो Caste Certificate की यदि बात करें फ्रेंड्स, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एस टी एस सी जो है उन लोगों के लिए बात कर लेता हूँ, जो जाति प्रमाण पत्र है एस टी एस सी का। तो फ्रेंड्स, आप लोग को बता दें यहाँ पर कि जो एस टी एस सी का जो एस डी ओ लेवल का फिर या फिर डी सी लेवल का यदि आपके पास कभी किसी भी डेट का यदि आपके पास है तो आपके लिए जो कि वैलिड है। यानी कि यहाँ पर किसी भी डेट का यदि आपके पास एसडीओ, ध्यान सुनिएगा फ्रेंड्स, एसडीओ लेवल का या फिर डीसी लेवल का आपके पास है तो वह आपके लिए वैलिड है, यानी इसका कोई भी जो डेट है यहाँ पे फिक्स नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स आप लोग को बता दें यहाँ पर जो इसका जो कट ऑफ डेट है यह पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस का, यहाँ पे ध्यान रखिएगा पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस कहने का मतलब यहाँ पर है कि इस डेट के बाद यदि आपके पास, ठीक है, इस डेट के बाद यदि आपके पास यदि सीओ लेवल का भी है तो वो भी आपका वैलिड रहेगा, यानी वो भी आपका जो है कि चल जाएगा, ठीक है। लेकिन इस डेट के बाद यदि यहाँ पर क्या बोलते हैं कि इस डेट से पहले यदि सीओ लेवल का है तो वह नहीं चलेगा, लेकिन S D O, S, S D O और डीसी के पास का यदि है तो आपका वह जो है कि वैलिड है, यानी कि वह जो सर्टिफिकेट है वह वैलिड होगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर जो फॉर्मेट है आप लोगों को आगे वीडियो में दिखाने वाला हूँ, जो भी रेसिडेंशियल को लेकर या फिर जो Caste Certificate है S T S C O B C या ई डब्ल्यू एस के लिए जो भी सर्टिफिकेट यहाँ पर जो है उसका फॉर्मेट आप लोग को आगे वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग का जो एस टी एस सी है इन लोगों का जो, जो Caste Certificate है या जो डाउट हो जाए आपका क्लियर हो चुका होगा कि कब तक जो है कि वैलिड है और कब तक जो है कि वैलिड नहीं है, कहाँ का होना चाहिए। तो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं फ्रेंड्स ओबीसी। ओबीसी की बात यदि करें फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर भी आप लोग को दो डेट शो हो रहा होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर यदि बात करें कि यदि आपका जो है कि उनतीस आठ दो हज़ार बारह यानी कि उनतीस अगस्त दो हज़ार बारह के बाद का यदि है, ठीक है ना, यानी इससे पहले का, इससे पहले का यदि होगा तो आपका Caste Certificate जो है कि ओबीसी जो है नहीं चलेगा, ठीक है ना, इससे पहले का नहीं चलेगा। लेकिन बता दें फ्रेंड्स यहाँ पर इसके बाद का जो होगा, इसके बाद का जो होगा डेट यहाँ पर बता दें फ्रेंड्स, इसके बाद का जो होगा डीसी का या फिर एसडीओ का बना हुआ, डीसी के पास का या फिर एसडीओ के पास का बना हुआ होगा तो ये आपका वैलिड होगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर याद रखिएगा कि इसके बाद यानी अठा उनतीस अगस्त 2012 के बाद का यदि आपके पास एसडीओ लेवल का या फिर डीसी लेवल का यदि आपके पास Caste Certificate है ओबीसी का, तो यह आपके लिए वैलिड है, ठीक है फ्रेंड्स। और यदि पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के बाद का यदि सीओ लेवल का भी है तो यह आपका वैलिड होगा। इससे पहले का जो कि सीओ लेवल का वैलिड नहीं होगा, लेकिन इसके बाद का जो सीओ लेवल का वो वैलिड होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर जो Caste Certificate होगा। और इससे पहले का यदि देखा जाए तो यहाँ पर आप लोग का जो है यदि डीसी या फिर एसडीओ लेवल का है तो ये आपके लिए वैलिड होगा। फ्रेंड्स आप लोग को बता दें कि जो ओबीसी होते हैं उनके जो नॉन क्रीमी लेयर का जो सर्टिफिकेट होता है उसका जो सर्टिफिकेट होता है फ्रेंड्स उसमें वैलिडिटी दिया हुआ रहता है। तो आप जो है कि वैलिडिटी एक बार चेक कर लीजिएगा, यदि चेक उसमें जो डेट लिखा हुआ होता है वैलिडेशन का, तो यदि आपका वैलिडिटी समाप्त हो गया होगा ओबीसी सर्टिफिकेट जो मतलब जो नॉन क्रीमी लेयर होते हैं उन लोगों के लिए, तो उसमें क्या है फ्रेंड्स कि यदि आपका जो वैलिडिटी है यदि समाप्त हो चुका होगा तो आप लोग को जो है कि वहाँ पर एक जो स्व घोषणा प्रमाण पत्र देना होगा, जिसका फॉर्मेट मैं आगे आप लोगों को वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो उस स्व घोषणा पत्र प्रमाण पत्र जो है कि आपको दिखाना होगा, तो उस फॉर्म जो है उसके माध्यम से आप जो है कि कर सकते हैं, जो आपका जो वैलिडेशन है वो आपका हो जाएगा, ठीक है। तो आप इस डेट को यहाँ पर याद रखिएगा कि 2012 से पहले का यहाँ पे जो डेट दिख रहे हैं इसके पहले का यदि आपके पास है तो वह वैलिड नहीं है, लेकिन इसके बाद यदि आपके पास एसडीओ या फिर डीसी लेवल का है तो ये दो, दोनों जगह का हुआ तो आपका वैलिडेशन इसका है यानी कि वैलिड है। और इस डेट के बाद यदि आपके पास सीओ लेवल का भी है यानी कि सर्किल ऑफिसर जो कि अंचलाधिकारी होते हैं फ्रेंड्स, तो इसके बाद का भी आपका जो कि वैलिड रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे Caste Certificate जो ओबीसी का है इसके बारे में आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। फॉर्मेट में आप लोग को आगे दिखाने वाला हूँ फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं फ्रेंड्स ईडब्ल्यूएस। ईडब्ल्यूएस की बात यदि करें फ्रेंड्स तो यहाँ पर जो ईडब्ल्यूएस की यदि बात करते हैं तो इनका जो डेट बताया गया फ्रेंड्स यहाँ पे पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के बाद का यदि आपके पास पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के बाद यदि आपके पास सीओ लेवल का, डीसी लेवल का या फिर एसडीओ लेवल का, ठीक है ना, सीओ लेवल का हो या फिर डीसी लेवल का हो या फिर एसडीओ लेवल का हो, ठीक है, कहीं से भी आपका है तो वो आपका चलेगा, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट जो है कि आपका चल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर उसमें भी जो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट होता है उसमें जो फ्रेंड्स यहाँ पर जो वैलिडेशन डेट होता है नीचे देखिएगा आप सर्टिफिकेट में नीचे जो है कि कब तक वैलिड है या आपको शो हो रहा होगा तो आप उस डेट को अच्छे से आप देख लीजिएगा। यदि आपका जो वैलिड डेट है वो यदि आपका जो है कि क्रॉस कर गया होगा यानी समाप्त हो चुका होगा तो आपको जो है कि फिर से नया बनवाना होगा फ्रेंड्स। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले जो हैं उन लोगों के लिए जो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट होता है वैलिडेशन से जितना वैलिडिटी है अगर वह समाप्त हो चुका होगा तो आप लोग को जो है कि नया बनवाना होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप लोग को जानकारी मिल गया होगा फ्रेंड्स कि यानी कि कौन से कैटेगरी के लिए जो है कि कब तक का जो है कि यहाँ पर का जाति प्रमाण पत्र चाहिए और जो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है इसके बारे में भी आप लोग को जानकारी मिल गया होगा फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने जो कि अपने माध्यम से जो कि पूरा जानकारी देने का प्रयास किया है इन सभी के बारे में। फिर भी यदि कोई डाउट होगा या कोई डाउट रह गया होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपका डाउट जो है कि वहाँ पर क्लियर कर दिया जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आप लोग को इन सभी का फॉर्मेट जो है कि आगे आप लोग को दिखाने वाला हूँ कि किस फॉर्मेट में जो है कि आप लोग को जो है कि यहाँ पर जो जाति प्रमाण पत्र है या फिर ईडब्ल्यूएस या फिर स्थानीय प्रमाण पत्र है किस फॉर्मेट में होना चाहिए, आप लोग को आगे वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं यह फॉर्मेट आप लोग को शो हो रहा होगा। यहाँ पर आप देखिएगा ये जो पहला फॉर्मेट आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ, तो जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग को बता दें कि यह जो 22 अक्टूबर 2008 द्वारा जो निर्गत यानी जो पहले का जो यह जो जाति प्रमाण पत्र था आपका जो है कि इस फॉर्मेट में होगा। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कार्यालय जाति प्रमाण पत्र जो कि सभी कार्यों के लिए होता है, ठीक है ना, सभी कार्यों के लिए जो फॉर्मेट आप देख रहे हैं यह सभी कार्यों के लिए यहाँ पर पहले का आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ये पहले वाला, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट फॉर्मेट आप लोग को दिख रहा होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर जो जो एस टी एस सॉरी जो B C one B C two है यानी कि जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग है और पिछड़ा वर्ग जो है उन लोगों के लिए जाति प्रमाण पत्र का जो फॉर्मेट होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिएगा आप लोग को डेट शो हो रहा होगा उनतीस अगस्त दो हज़ार बारह द्वारा जो निर्गत होता है वह फॉर्मेट आप लोग को यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है। तो इस फॉर्मेट में जो है कि आप लोग का होगा पहले का जो होगा, ठीक है ना। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे बात कर लेते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे आप देख रहे हैं अनुसूचित जाति या फिर अनुसूचित जनजाति यानी कि एस टी एस सी जो है उन लोगों के लिए यहाँ पर जो जाति प्रमाण पत्र का जो फॉर्मेट है इस प्रकार का फॉर्मेट होगा फ्रेंड्स। यहाँ पर आप डेट भी देखिएगा, यहाँ पर डेट आपको शो हो रहा होगा पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस का, ठीक है ना, पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के का जो डेट है। इसके बाद का होगा फ्रेंड्स यहाँ सी ओ लेवल का भी होगा इस फॉर्मेट में, तो आपका जो है कि चल जाएगा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देख रहे हैं फॉर्मेट फ्रेंड्स, यहाँ पर जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग है, पिछड़ा वर्ग है उन लोगों के लिए जो है कि क्रीमी लेयर, जो क्रीमी लेयर रहित है, नॉन क्रीमी लेयर, ठीक है, नॉन क्रीमी लेयर जो है, तो नॉन क्रीमी लेयर के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिएगा क्या है कि ये जो देख रहे हैं फॉर्मेट यहाँ पर इस प्रकार का होगा, डेट यहाँ पर देखिएगा इसके द्वारा जो इस प्रकार का फॉर्मेट आपके पास होगा तो आपका वैलिड वैलिड है, ठीक है। और क्रीमी लेयर रहित संबंधी फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आप लोग को बताया था कि अगर आपका जो वैलिडेशन डेट है क्रीमी लेयर का, नॉन क्रीमी लेयर का, तो नॉन क्रीमी लेयर का यदि आपका वैलिडेशन समाप्त हो चुका है तो आप जो है कि यह उद्घोषणा पत्र को जो है कि फिल कर कर जो है कि आप जाइएगा तो आपका जो कि वैलिडेशन हो जाएगा। यानी आप देख रहे हैं इस प्रकार से आपको एक उद्घोषणा पत्र जो है कि आप लोगों को देना होगा इस फॉर्मेट में, आप देख लीजिएगा। आप जो है कि इस फॉर्मेट को डाउनलोड भी कर सकते हैं फ्रेंड, जो, जो, जो ऑफिशियल वेबसाइट पर जो अपलोड किया गया था नोटिफिकेशन उसमें आपको मिल जाएगा, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, आपको इस इन सभी का जो फॉर्मेट आप लोग को अलग से प्रोवाइड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं फ्रेंड्स, ये जो ई डब्ल्यू एस जो है यानी कि इकोनॉमिकल वीकर जो सेक्शन है उन लोग के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर फॉर्मेट दिखाया गया है, यह फॉर्मेट देख सकते हैं। और इस फॉर्मेट में भी आप अच्छे तरह से आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा फ्रेंड्स। चलिए ये है फ्रेंड्स यहाँ पर लास्ट जो आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, यहाँ पे जो है जो अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा जो है यानी कि जो यहाँ पर जाति प्रमाण निवा-, स्थानीय निवास प्रमाण पत्र है उसका जो फॉर्मेट है वह इस प्रकार का, यानी कि झारखंड का स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र यहाँ पे देखिएगा फ्रेंड्स, यह जो आपका फॉर्मेट है इस प्रकार से आपका फॉर्मेट शो होने वाला है। तो फ्रेंड्स इस तरह का आपका फॉर्मेट आपका होगा। तो I hope आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर देंगे फ्रेंड्स और अपने सभी दोस्तों में से शेयर भी कर देंगे। और कोई डाउट होगा फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, आपका डाउट जो है कि वहाँ पर क्लियर कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।